Giriraj Singh भाजपा के नेता हैं, बेगूसराय से सांसद हैं, केंद्रीय मंत्री हैं। ट्विटर पर लिखते हैं Tejashwi Yadav के बारे में कि चारा चोर का बेटा महात्मा थोड़े हो जाएगा, फिर चिड़ियाघर का माटी काट काट के मॉल भरवे करेगा, फिर आपका पलटू चाचा Nitish Kumar पूरा खानदान को घपला के आरोप में बर्खास्त करबे करेंगे। बात करेंगे Uday Narayan Choudhary हैं, RJD सीनियर लीडर हैं, Dalit समाज से आते हैं। सर, लड़ाई झगड़ा हो रहा है Giriraj Singh के बीच, Tejashwi Yadav के बीच, और Tejashwi Yadav भी Giriraj Singh को नहीं छोड़े हैं। कहने का मतलब RJD से ट्वीट आया है कि श्री Giriraj Singh चारा घोटाले में आरोपित जगन्नाथ मिश्रा का बेटा BJP में उपाध्यक्ष है, प्रदेश उपाध्यक्ष है, नाम है नीतीश मिश्रा, वो का आपके बुआ का बेटा है, उनका भी नामकरण कर दीजिए। हाँ, आपको मंत्री किसने बना दिया? इतने बदजुबान हो आप, जैसे गालीबाज की संगत किसको पसंद है? इतने नहीं हुआ, बहुत ही लंबा चौड़ा हुआ है और इस तरह से मामला चल रहा है। और टीका टिप्पणी हो गया है चोटी पर। Giriraj Singh लंबा लंबा चोटी रखते हैं, उस पर Tejashwi Yadav ने कहा कि श्रीमान इतना बेशरम मत बनिए, एक फुट लंबी चोटी रखने से कोई ज्ञानी नहीं बन जाता, जैसे आप रखते हैं। आप लोगों की इन चिरकुट हरकतों, एडिटेड वीडियो व सड़क छाप बयानों की बदौलत भाजपा की यह दुर्दशा हुई है। इन बेचारों का कोई Bihar में चेहरा भी नहीं है। तो इस पर Giriraj Singh लिखते हैं कि Bihar के सेकुलर सरकार के शीर्ष नेताओं ने हिंदू प्रतीक चिन्ह टीका शिखा पर हमले शुरू कर दिए हैं। तो मतलब हिंदू पर हमला Tejashwi Yadav कर रहे हैं, हिंदुत्व पर।
सबसे पहले मैं तेजस्वी प्रसाद यादव को धन्यवाद देता हूँ कि जो भाजपा की हुकूमत थी और एनडीए की हुकूमत थी, उसको 28-29 साल का लड़का ने धूल चटाने का काम किया। और अखबार में क्या लिख रहे हैं और क्या बयान दे रहे हैं ये लोग, मुझे हैरत है कि Giriraj Singh को इस इस तरह का बयान नहीं देना चाहिए। भारत सरकार के मंत्री हैं, शोभा नहीं देता है इस तरह का बयान देना।
Lalu Yadav को चारा चोर बोल रहे हैं।
ना, Lalu Yadav जी के बारे में इस तरह की Lalu Yadav अब केवल Lalu Yadav व्यक्ति नहीं रहे, उस समाज में के परिवर्तन के प्रतीक हो गए। Lalu Yadav काशीराम के लाइन में आ गए, पेरियार के लाइन में हो गए, अंबेडकर के लाइन में आ गए। Lalu Yadav के ऊपर इस तरह आज तक इतने दिनों में बाल बांका भी कर सका क्या? रोज दिन ईडी सीडी करते रहे। अरे जेल तो आपका है, जेल भेजना दीजिए जबरदस्ती। और तेजस्वी प्रसाद यादव के प्रति इस तरह का टिप्पणी करना उनके लिए शोभा नहीं देता है। और इस तरह की टिप्पणी करते रहेंगे, इस तरह की टिप्पणी करते रहेंगे तो आगे आने वाले दिनों में Bihar के की जनता कुछ देखते रहेगी, मुंह ताकेगी कि उनको भी इसी लहजे में जवाब देगी।
तेजस्वी भी तो चोटी पर बोले,
और जवाब जब देना शुरू कर देगी तो उनको बर्दाश्त करने के लिए भी तैयार रहना चाहिए।
जो शिखा पर और चोटी पर जो हमला किए, तेजस्वी बोले बेशरम मत बन, बेशरम बोल रहे हैं, हाँ एक फुट लंबी चोटी रखने से कोई ज्ञानी नहीं बनता, तो इस तरह का जवाब दिए Tejashwi Yadav.
ये तो ढोंगी का प्रतीक है जी।
क्या?
ये जो शिखा उखा का नाम ले रहे हैं, तो जितने समाज के में विरोधी काम करने वाले हैं ना, असामाजिक काम करने वाले लोग होते हैं ना, वही लोग ये सब इस तरह का ढोंग अपनाते हैं।
Giriraj Singh
जो लोग भी इस तरह का रखते हैं वो सब लोग असामाजिक होते हैं।
Giriraj Singh रख रहे हैं,
भाई हम आप लोग तो जबरदस्ती सुनते नहीं हम।
खुल के बोलिए ना सर, तो डरते हैं कुछ, आपकी सरकार है तो आपको भी डरते हैं।
सरकार का मतलब क्या है?
खुल के बोलिए।
कानून को छोड़ देना है क्या?
आप बोल रहे हैं जो रखते हैं तो Giriraj Singh रखते हैं।
जो कोई भी इस तरह का काम करता है, रखता है
हाँ,
और ढोंगपना करता है राजनीतिक जीवन में रह करके, वो सब अपराधी के लाइन में आता है।
हाँ, योगी जी,
हाँ, भोगी जी हैं।
अब Nitish Kumar बोल दिए 20 लाख रोजगार देंगे, आई भाजपा वाला 10 लाख 10 लाख के लिए कहाँ कब मिलेगा, 10 लाख कब मिलेगा, 10 लाख कब मिलेगा? नीतीश जी बोले दो 20 लाख देंगे।
तेजस्वी प्रसाद यादव आते के साथ सरकार में, अधकट्टी सरकार में है, कोई मुख्यमंत्री नहीं है तेजस्वी प्रसाद यादव, लेकिन फिर भी अपनी बात को मजबूती से रख रहे हैं। हम धन्यवाद देते हैं माननीय मुख्यमंत्री जी को भी, उन्होंने स्वीकार किया है कि है। अभी तो जवाब देना चाहिए भाजपा को कि दो करोड़ लोगों को हर साल जो दो करोड़ नौजवानों को देना था नौकरी, उसका क्या हुआ, इसका ना जवाब दीजिए। सभी बेघरों के घर को पक्का का मकान देना था 2022 तक, अभी तक कितने लोगों को दिया गया?
हम्म, हम्म। कहाँ अभी तो भी बाहर में ऐसे स्टेशन के किनारे तो है ना, रोड किनारे सुतल है।
सभी सभी देश के किसानों को उसकी किसान दुगनी कर देनी थी आय, उसकी आय दुगनी करने के वादा किए थे, क्या हुआ?
आए पेट्रोल 35 रुपये
पेट्रोल जो साठ रुपए किलो था, लीटर था, वो सौ रुपए बिक रहा है पेट्रोल डीजल। यही है क्या? और ये पंद्रह लाख रुपया बोल, बोले कि हर नौजवानों को घर, हर व्यक्ति के घर में पहुंच जाएगा।
तो बोले प्रवक्ता आज तो धीरे धीरे जारी रहा, चल जाएगा।
जब जब स्विस बैंक का काला धन का रुपया सब आ जाएगा वापस, तो कितना पैसा आया अभी, इसका भी तो जवाब दें। इसका कोई जवाब आज तक नहीं दिया इसने कि कितना पैसा आया। नोटबंदी हुआ, कहाँ गया काला धन? सब तो इन्हीं के घर में था, इन्हीं के यहाँ गया, भाजपा के लोगों के घर में गया पहुंचा।
ईडी सीबीआई छापा पड़ता है विपक्ष।
अगर ये बात नहीं है तो फिर स्विस बैंक का रुपया भारत से दुगना कैसे हो गया? ये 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 जो अडानी अंबानी का इतना आर्थिक मंदी में पूरी संपत्ति दुगनी तिगुनी कैसे हो गई? कमाल है भाई, आप कमाल है, करते रहिए। कभी थाली कभी थाली बजवाइए
हाँ।
और बत्ती जलवाइए, आज तिरंगा यात्रा निकलते रहिए। जो जिंदगी भर, जीवन भर अब तक बावन वर्ष तक जिसने तिरंगा झंडा को नहीं लगाया अपने यहाँ ऑफिस में, कार्यालय में, और अब तिरंगा यात्रा निकाल रहे हैं। ये नक, नकली नौटंकी लोग कर रहे हैं। ये असल भगवाकरण करना चाहते हैं देश का, जिसको Bihar की जनता, देश की जनता और राष्ट्रीय जनता दल कभी नहीं होने देगी।
आज तो मोदी जी कह दिए हैं कि परिवारवाद राजनीति से खत्म होगा। और हमला था Lalu Yadav के परिवार पर, मुलायम सिंह यादव के परिवार पे, चाहे करुणानिधि के परिवार पे, और इस तरह से जो पारिवारिक पार्टियां हैं कथित तौर पर, उस
Bihar में उनके अध्यक्ष बोल के गए थे कि सभी विपक्षी पार्टियां समाप्त हो जाएगी, क्षेत्रीय पार्टियां, तो Bihar से अपने आप समाप्त हो गए वो पहले तो शुरुआत हो गया है।
नड्डा जी बोले,
हाँ, उनके अध्यक्ष है ना, है BJP के अध्यक्ष हैं बोले।
तो माने परिवारवाद रहेगा।
अब क्या रहे, परिवारवाद रहेगा नहीं रहेगा वो तो सब सामने में आवेगा।
अब एक समाचार है सर Rajsthan से। आप Dalit समाज से आते हैं, पूरे देश के Dalit आज़ादी के 75 साल का महोत्सव मना रहे हैं, हर घर तिरंगा हो रहा है, लेकिन आज भी Dalit बच्चा जब अपने स्कूल के टीचर के मटके से पानी पी लेता है तो उस बच्चे की इतनी पिटाई की जाती है कि बच्चे की जान चली जाती है। बच्चा इंद्र कुमार मेघवाल पढ़ता था, अपने टीचर के घड़े से पानी पी लिया, उसके बाद इस तरह की घटना हुई, बच्चा अब नहीं है दुनिया में रहता तो आज वो भी अपने हाथ में तिरंगा लेके घूम रहा होता है सड़कों पर। बच्चा था 9 साल का, उसके माता पिता के साथ दुर्व्यवहार किया जा रहा है Rajsthan पुलिस के द्वारा, लाठी चार्ज किया जा रहा है, मारपीट की गई। कांग्रेस की सरकार, वहाँ भाजपा की नहीं। अब बोलिए
पचहत्तर साल की आजादी के बाद जो स्वप्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने आजाद होने के बाद जब संविधान बनाया गया तो देखा था कि समाज से अस्पृश्यता, छुआछूत समाप्त होगी और हर इंसान को इंसान के आधार पर सम्मान मिलेगा, नफरत और प्रेम मोहब्बत का माहौल, नफरत का माहौल खत्म होगा और प्रेम मोहब्बत का माहौल कायम होगा। सभी इंसान इंसान एक दूसरे से प्रेम करेगा, इसकी कल्पना किया था उन्होंने, जिसका साक्षात भारत के संविधान में दिखता है। इसलिए हम लोग कहते हैं कि संविधान खतरे में है। आज के तारीख में जो लोग शीर्ष के सत्ता पर बैठे हैं, सत्ता के शीर्ष पर जो लोग बैठे हैं, रुकिए ना, किसी की सरकार हो,
सर, वहाँ कांग्रेस की सरकार है।
जहां कहीं भी छुआछूत है, जहां कहीं भी आज भी आदमी का पखाना आदमी लेके माथा पर चल रहा है, लानत है ऐसी सरकार का, लानत है ऐसी जिंदगी का।
Dalit पूरी तरह आजाद हो गए।
आजाद हो जाते तो पिटा था। अभी असली आजादी हम लोगों को लेना बाकी है। एक आजादी मिली है, अंग्रेजों के हुकूमत से मुक्ति मिली है, लेकिन दूसरी जो आ गए हैं काले लोग गद्दी पर बैठे हैं अभी, जो संविधान विरोधी लोग हैं, इनसे भी आजादी लेकर के और भारत के संविधान के निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के सपनों को साकार करने के लिए आगे बढ़ना है।
Uday Narayan Choudhary जी RJD के सीनियर लीडर हैं, Dalit समाज से आते हैं, Bihar विधानसभा के स्पीकर हैं दस साल। इन्होंने कहा कि असली आज़ादी अभी बाकी है, हमारी आज़ादी मिली है गोरों से, कम गोरों से आज़ादी लेना अभी बाकी है, काले हम नहीं बोलेंगे, रंग भेद का मामला हो जाता है। ठीक है, तो बाकी बातचीत कैसी लगी पूरी आप बताइएगा प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में। फेसबुक पे वीडियो देख रहे हैं, पेज को लाइक फॉलो नहीं किए तो कर लीजिएगा, यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइबर नहीं है तो घंटी बजा कीजिए। जय भीम, जय भारत।